प्यारे बच्चों को मेरा नमस्कार। mk education chenal में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका पे कार्य करेंगे। आज हम पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत कक्षा 3री के महत्वपूर्ण पाठ को लेकर आपके बीच में उपस्थित हुए हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक अवश्य देखें। जो चीज़ आपको नोट करना है तो वीडियो को रोक कर या पुश करके आप उन प्रश्न के उत्तरों को एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका में ऐड कर लीजिए। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। तो आइए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। एटग्रेड वर्कबुक प्रश्नोत्तर पुस्तिका कक्षा 3री पर्यावरण अध्ययन। इसके पूर्व में भी हमने, अ, सात पाठ के पूर्व के पाठों का अध्ययन कर चुका है। तो आज हम एक महत्वपूर्ण पाठ को लेकर आए हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पाठ 7, बिन बोले बात। निर्देश अभ्यास दिए गए हैं। पहला प्रश्न है, मीरा मंच पर आंखें, चेहरों के भाव, हाव भाव व हाथों के इशारों का प्रयोग कर अपनी बात कहती है, उसकी यह कला खालिस्तान कहलाती है। तो ये कहलाएगा मौन वाचन। दूसरा प्रश्न है, बिना सुने वे होठ पढ़कर दूसरों की बातों को समझ सकते हैं। अब है प्रश्न नंबर तीसरा, सभी सही जोड़ी मिलान करिए। जो देख नहीं सकता उसको अंधे कहते हैं, जो बोल नहीं सकता उसको गूंगे, जो सुन नहीं सकता उसको बहरे और जो चल नहीं सकता उसको हम अपंग बोलेंगे। तीसरे नंबर का प्रश्न का उत्तर बच्चे को अवश्य बन जाएगा। अब देखते हैं प्रश्न नंबर चौथा, अगर आपके जन्मदिन पर आपको मनपसंद खिलौना मिल जाए तो आपके चेहरे पर कौन-कौन से भाव जागृत हो जाएंगे? तो उत्तर है इसका उत्साह भाव हमारा जागृत हो जाएगा। प्रश्न नंबर पांचवा है, कुछ लोग इशारे की भाषा में ही बात करने की ज़रूरत क्यों होती है? तो उत्तर देखते हैं, क्योंकि वह गूंगा, गूंगा व्यक्ति होता है, क्योंकि वह बोल नहीं सकता तो इशारों के माध्यम से ही वह अपनी बातों को समझाता है। प्रश्न नंबर छठवां है, स्कूल जाते समय बिट्टू की साइकिल पंचर हो गई थी, बताइए उसके चेहरे पे कौन सा भाव आया होगा? तो स्वाभाविक सी बात, बात है कि जब कोई बुरा कार्य होता है तो हमारे चेहरे पर गुस्सा का भाव होता है। तो जब साइकिल पंचर हुई बिट्टू की तो उसके चेहरे पे भी गुस्सा का भाव था। प्रश्न नंबर चौरानवे कंप्लीट होता है। अब हम आते हैं पंचानवे नंबर के पेज पर। प्रश्न नंबर सातवां है, चित्र देखिए व बताइए। पहले हम चित्र देखते हैं। यहाँ पे आँख का चित्र है, फिर नाक का है, फिर कान का, फिर जीभ का और फिर त्वचा का। अब हम इनके बारे में समझते हैं। आ नंबर है, इन प्र-, इन अंगों का प्रयोग हम किस लिए करते हैं? तो आँख का प्रयोग देखने के लिए, नाक का प्रयोग सांस लेने के लिए, सूंघने के लिए भी कर सकते हैं, कान का प्रयोग सुनने के लिए, जीभ का प्रयोग स्वाद लेने के लिए, त्वचा का उपयोग हम स्पर्श के लिए कर सकते हैं। यहाँ पे आप स्पर्श कर लीजिए।
बा नंबर सोचिए और बताइए कि यदि ये अंग हमारे पास नहीं होते तो हमें क्या-क्या परेशानी हो सकती थी। उत्तर है, हमें देखना, सांस लेना, सुनना, स्वाद लेना आदि कार्यों में परेशानी होती। अगला प्रश्न है, चित्र देखकर कहानी लिखिए और बताइए कि कौवे और किस तरह मटके से पानी कौन से किस तरह मटके से पानी पी सकता है। तो यहाँ पे हमने लिखा है, एक कौवा था, उसको पानी प्यास लगी थी, वह पानी ढूंढ रहा था, उसको मटका दिखा, उसने मटके में पानी कम देखा तो उसने उसमें पत्थर डाले और फिर पत्थर डालकर जब उनने पत्थर डाला तो पानी ऊपर आ गया, फिर उसने पानी पी लिया। इस तरह चित्र यहाँ पे देख सकते हैं। इन चित्रों के माध्यम से हमने इस कहानी को बना भी लिया है। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए पैराग्राफ पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। होशियार हेलन, तो इसके बारे में हम पहले पढ़ लेते हैं, फिर इसके प्रश्नों के उत्तरों को हल करते हैं। हेलन केलर एक हंसती खेलती बच्ची थी। छः माह की उम्र में वो बहुत अधिक बीमार पड़ गई। इलाज के कराने पर वो जीवित तो बच गई थी, परंतु उसके देखने व सुनने की क्षमता चली गई थी। इस वजह से हेलन बहुत चिड़चिड़ी हो गई। हेलन की माँ ने एक दयालु अध्यापिका <coughs> एस्नी सुलिवन को हेलन को पढ़ाने के लिए बुलाया। उन्होंने हेलन को दुनिया का नायाब तरीका सिखाया। वह उसे किसी भी चीज़ को छूकर महसूस करवाती और फिर हाथ से उस चीज़ की उंगलियों से नाम लिख देती। इस तरह वह छूकर उनका नाम पहचानने लगी। फिर उसने ब्रेल लिपि भी सीखी। अब हेलन बहुत खुश रहने लगी थी। उसने लिखना भी शुरू कर दिया था और वो बहुत मशहूर हो गई। हेलन बहुत ही बहादुर, समझदार और मेहनती लड़की थी। अब इसके आधार पर जो प्रश्न के उत्तर बन रहे हैं, इनके उत्तरों को हम देखते हैं। आ नंबर, हेलन अपनी बीमारी के बाद बच तो गई, लेकिन वह फिर देखना और सुनना सुन नहीं पाई। बा नंबर है, हेलन की देखने की और सुनने की क्षमता क्यों चली गई? तो उत्तर है, हेलन एक हंसती खेलती लड़की थी। छः महीने की उम्र में वह अधिक बीमार पड़ गई थी। इलाज करने पर वह जीवित तो बच गई थी, लेकिन देखने और सुनने की क्षमता उसकी चली गई। प्रश्न नंबर सा है, हेलन की माँ ने हेलन को पढ़ाने के लिए किसे बुलाया? तो हेलन की माँ ने हेलन को पढ़ाने के लिए एस्नी सुलिवन को बुलाया। आशा है बच्चों को समस्त प्रश्नों के उत्तर समझ आ रहे होंगे। प्रश्न नंबर दा देखते हैं, हेलन ने चीज़ें को पहुंचाना कैसे सीखा? तो हेलन चीज़ों को छूकर महसूस करती थी। अगला है ई नंबर, हेलन किस तरह की लड़की थी? तो हेलन बहुत ही बहादुर और समझदार और मेहनती लड़की थी। बच्चों, प्रश्नों के उत्तर आप वीडियो को रोककर लिख लीजिए। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न है दसवां नंबर का, पेज नंबर 97। प्रश्न नंबर आठवां है, क्या तुम्हारी जान पहचान में कुछ ऐसे लोग हैं जो देख नहीं सकते? तो हमने पाठ के आधार पर लिखा है कि हेलन केलर और पहचान के आधार पर हमने रोहित नाम के बच्चे को लिखा है कि वो देख नहीं सकता और बोल नहीं सकता। दा नंबर, बा नंबर, तुम इनकी मदद कैसे करते हो? तो हम इनकी मदद इनको रास्ता पार कराने में भी करते हैं। आशा है बच्चों को समस्त प्रश्नों के उत्तर बन गए होंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।